अगर मैं कहूं कि आप बची हुई रोटी से बाज़ार जैसा कुछ स्पेशल बना सकते हैं जो मन को भाएगा ही और आपके स्वाद को भी डबल से ट्रिपल कर देगा, तो चलिए आज हम बहुत ही मज़ेदार और नए तरीके की roti ki recipe लेकर आई हूँ। तो चलिए हम इसे बनाते हैं। ये है बची हुई रोटियां हैं, ज़रूरी नहीं है कि बासी रोटी को ही हम बनाएं, ये सुबह की बनी हुई रोटियां हैं जो शाम को अक्सर बच जाती हैं। तो इसको हम नए तरीके से, नए स्टाइल में अच्छे से अच्छे स्वादिष्ट और टेस्टी हम कुछ बना सकते हैं। तो चलिए हम इसे बनाते हैं। तो इसके लिए हमने ये ऐसा गिलास लिया है और इस गिलास पे रोटियों को रख करके इसका कटोरी बनाएंगे। कटोरी बनाने के लिए हमने ये सफ़ेद रील के धागे यूज किए हैं। इसको डबल से ट्रिपल कर देंगे। अगर सिंगल धागे से बांधेंगे तो ये कमज़ोर पड़ जाएगा, तो इसलिए हमने 3 से 4 बार धागों को लपेट करके तब इसको हमने बांधा है। तो आप ऐसे इसे बांध लें। तो हमने ऐसे ही बांध लिया है ताकि एक कटोरी के शेप में आ जाए। अगर आपके पास ऐसे गिलास नहीं है तो ज़रूरी नहीं है कि ऐसे ही सेम गिलास चाहिए, इसके जगह पर आप ऐसे ही प्लेन कटोरी यूज कर सकती हैं। और इनको अच्छे से धागे से हम बांध लेंगे।
हमने सारी रोटियों को गिलास पे बांध लिया है। तो इसको हम 10 मिनट के लिए पंखे में रखेंगे ताकि ये कड़क हो जाए। अब चलते हैं गैस के तरफ। हमने एक पैन में तेल डाल करके गरम कर लिया है। मीडियम फ्लेम पे तेल गरम करना है। उसी में इस गिलास वाली रोटी को इसमें ऐसे डाल देंगे ताकि नीचे के तरफ का कड़क हो जाए और ये कटोरी के शेप में आ जाए। तो ऐसे ही हम सबको कड़क छानना है ताकि ये बहुत कुरकुरा बने और क्रिस्पी बने। तो इसको आराम से चम्मच की सहायता से गिलास को निकाल लेंगे और कलछुल की सहायता से इसमें तेल को अंदर भर लेंगे ताकि अंदर से भी ये पकता रहे और बाहर से भी, ताकि ये कड़क और कुरकुरा बने। तो ऐसे ही हम जितनी रोटियों को बनाना है ऐसे बना लेंगे और इसको उलट करके इसके ऊपर तेल डालते रहेंगे ताकि ये चारों तरफ से कुरकुरा बने।
बहुत ही आराम से और बहुत आसान है इसको बनाना, कोई झंझट नहीं है। आप इन कटोरियों को चाहे तो पिज़्ज़ा भी बना के स्वाद में खा सकती हैं, चाट के स्वाद में भी खा सकती हैं। बस इसको कटोरी बनाना है और इसको बहुत कुरकुरा बनाना है। तो हमने ये दूसरा गिलास वाली कटोरी भी रख दी है रोटी की। तो इसे भी हम आराम से चम्मच की सहायता से गिलास को निकाल लेंगे और ऐसे ही सबको ऐसा बना लेंगे। ये बहुत क्रिस्पी बना है, बहुत इसमें आवाज़ है। देखिए कितना ये कुरकुरा है और ये बहुत कड़क भी हो गया है। तो चलिए हम इसे इसमें का जो धागा लगाए हैं उसका काम ख़त्म हो गया है। अब इसे हम काट के निकाल लेंगे। धागे का काम था रोटी को बांध के रखना ताकि वो कटोरी के शेप में आ जाए। तो अब इसमें हम केचप लगाएंगे। आप चाहे तो पिज़्ज़ा सॉस भी लगा सकती हैं। हम चाहते हैं कि घर में जो अवेलेबल हो उसी से हम इसे बनाएं ताकि मार्केट से कुछ खरीदना ना पड़े। और इसमें हमने पनीर डाल दिया है। आप चाहे तो इसमें चीज़ भी डाल सकती हैं। अगर चीज़ डालेंगी तो ये आपका पिज़्ज़ा का स्वाद आएगा और पनीर डालेंगी तो आपका पनीर चाट का स्वाद आएगा। तो इसमें हमने प्याज डाल दिया है पनीर के बाद, और टमाटर, शिमला मिर्च और हरा धनिया, और ये डाल दिए हैं मक्के के दाने। तो अब इसमें ऊपर से भी इसमें पनीर डाल देंगे और इसमें स्वाद के अनुसार काला नमक, चाट नमक, सादा नमक थोड़ा थोड़ा करके इसमें डाल देंगे। और अपने चटपटा के लिए आप कितना तीखा खाती हैं, कम या अधिक इसमें कर सकती हैं। और फ्लेक्स चिल्ली हो तो आप इसमें डाल सकती हैं। तो हमने इसमें चाट मसाला यूज किया है चटपटा के लिए, और ऊपर से फिर केचप डाल देंगे। अब इसको एक पैन में रख करके 5 मिनट के लिए लो फ्लेम पे इसको पका लेंगे। अगर आप चीज़ डाली हैं तो 15 मिनट तक इसको पकाना है, और पनीर अगर डालेंगे तो इसको हम 3 से 4 मिनट पकाएंगे। तो हमने एक पैन में बटर पेपर रख करके उसके ऊपर ये कटोरी रख देंगे और इसको लीड से ढक देंगे।
और 3 से 4 मिनट तक इसको लो फ्लेम पे पकाएंगे। अगर आप चीज़ डाली हैं तो 10 मिनट लो फ्लेम पे पकाना है। तो और ये जो 2 कटोरी बनाए हैं तो इसको हम चाट कटोरी बनाएंगे छोला डाल करके। तो पहले हमने इसमें टमाटो सॉस डाला है, फिर उसके बाद से इमली का पल्स डाल दिए हैं, फिर दही डाल दिए हैं ताकि ये बहुत चटपटा बने। उसके बाद से ये छोला डाल दिए हैं। छोला डाल करके उसके बाद से इसको गार्निश कर देंगे। तो इस पर प्याज डाल देंगे। आपको जो पसंद है चाट में डालना आप उसे डाल सकती हैं। और इसके बाद से शिमला मिर्च, हरा मिर्चा और टमाटर को भी डाल देंगे। हमने 2 रेसिपी बताया है, एक पनीर katori chaat और दूसरा छोला katori chaat. तो आप दोनों में से कोई भी यूज कर सकती हैं, इसका स्वाद ले सकती हैं और कमेंट करके ज़रूर बताएं कि ये कैसा बना है। तो आप कब बना रही हैं और कहाँ से बना रही हैं, कहाँ से देख रही हैं हमारी वीडियो, ज़रूर कमेंट करके बताएं। और हमारे वीडियो पे नए हैं तो सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें और जितना से हो सके आप मेरी वीडियो को शेयर करें, लाइक करें। तो ज़रूर बनाएं। देखिए कैसा बना है, बहुत अच्छा कुरकुरा katori chaat बना है। बच्चे अगर आप एक बार बना लेंगे तो बच्चे बार बार बनाने को कहेंगे। और इधर ये 3 से 4 मिनट हो गया है, हमने गैस को ऑफ कर दिया है और ये पनीर katori chaat बन गया है। तो चलिए हम इसे भी सर्व करते हैं। तो ये दोनों रेसिपी है, पनीर katori chaat और छोला katori chaat. तो चलिए हम इसे तोड़ के दिखाते हैं कितना कुरकुरा बना है और बहुत टेस्टी है। इसमें जितने सारे सब पड़े हैं सब पक गए हैं अच्छे से। आप इसके पनीर के जगह पर चीज़ भी यूज कर सकती हैं। तो पिज़्ज़ा katori chaat कहलाएगा। तो आपको जैसे अच्छा लगे वैसे इस कटोरी में भर करके कुछ भी सब्जी आप डाल करके इसमें पका करके खा सकती हैं। तो कैसा लगा मेरा वीडियो कमेंट करके ज़रूर बताएं और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। देखिए कितना कुरकुरा बना है, बहुत अमेजिंग इसका स्वाद है, बहुत अच्छा है, बहुत टेस्टी भी है।
ख़ास बात यह है कि आपको अगर फुल्की खाने का मन करे तो ऐसे बना लेंगी तो फुल्की का भी स्वाद मिल जाएगा और चाट का भी स्वाद आ जाएगा और पिज़्ज़ा का भी। तो किस बात की देरी है, आप अक्सर घर में रोटियां बच जाती हैं तो आप इसे ज़रूर फॉलो करें और ज़रूर बनाएं और कमेंट करके ज़रूर बताएं कि कैसा बना है। हमारी वीडियो अगर पसंद लगे तो सब्सक्राइब करना ना भूलें और शेयर कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। अगर कोई त्रुटि हो तो कमेंट कीजिए और लास्ट तक वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।